हेलो फ्रेंड दिस इस प्रिया एंड वेलकम टू मैं चैनल लॉर्न विट अस तो आज के सेशन में हम एक प्रिवियस येर एक्जाम हुआ था इंगलिस लिटरेचर का उसके कुछ प्रिवियस येर कॉश्चन को हम यहां पर सॉल्व करने वाले हैं ताकि आपके एक्जाम में और भी हेल्फफोल हो सके और आपकी प्रिवेशन बहुत अच्छी हो तो इस सेशन को पूरा एंड तक आप देखिए और मेरे सांद जोड़े रहिए और आपको ये सेशन पशंद आए तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए आई स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को फस्ट कोश्चन है हमारा हू रीमार्क अबाउट निराजसी चौधरी आटोबायोग्राफी तो आटोबायोग्राफी ओफ एंड अननोन इंडियन नो बैटर अकाउंट अप दी पेनेट्रेशन अफ दी इंडियन माइंड पाइड ये बारे में ये पात जो तो फर्स्ट ऑप्शन है हमारा विंस्टन चल्चिल, सेकेंड एमके गांधी, थर्ड खुश्वन सिंग्ग या फिर लास्ट ऑप्शन है हमारा बी एस नायपाल ओके फ्रेंड तो इसका करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन डी बी एस नायपाल ने ये बात कही थी निराज सी चौदरी के वर्ग अर्ट ऑपायोग्राफी ऑफ एन अन्नोन इंडियन के बारे में नेक्स्ट कॉशन देखिए बहुत ही अच्छा कॉशन है इस टाइप की कॉशन आपके एक्जाम में पूछे जाते हैं आल्डस हुकसले का जो नोबल है ब्रेव नियू वर्ड उन्होंने उसका टाइटल दिया तो वो एक्ट और सीन बताना है आपको की कॉशन है तो आप्शन आपको दिख रहे हैं तो इसमें करेक्ट आप्शन है हमारा एक्ट 5 सीन वन Tempest का जो Act 5 और Scene 1 है उसकी किसी लाइन से Aldous Huxley ने अपने Novel का टाइटल लिया है Brave New World तो आपको ये याद रखना है बात करते हैं next question की Who according to the narrator in Lamps as a dream children Attended Grandmother Fields funeral ठीक है तो Charles Lamb का जो ये work है Dream Children उसमें जो Grandmother उनकी जब उनकी death हो जाती है तो उनका funeral कौन अटेंड करता है Option A है Lady C, Alice Ann, Bertram Second है the rich and powerful owner of the Norfolk house Third है the poor and some gentry of the neighborhood या फिर last option है No one from the neighborhood attend the funeral ठीक है तो इसका correct option है The poor and some gentry of the neighborhood Option C इसका right answer होगा बात करते हैं next question की Who justified the use of satire saying ठीक है किसने ये justify किया है use of satire का use किसने justify किया है ये कहकर क्या कहकर Those who are assumed of nothing else are so being ridiculous तो ये बात किसने कहिए First option हमारा John Braden Second Alexander Pop Third Jonathan Swift और D. Ben Johnson तो इसका correct option है हमारा Alexander Pop इन्होंने ये बात की थी Those who are assumed of nothing else are so being ridiculous by use of satire Okay Next question देखते हैं बहुत ही अच्छा question है Good friend for Jesus sake for wear To dig the dust in close here Bless be the man that spears these stone And curse be he that moves my bones On whose tomb are the above line inscribed ये जो line है ये किसकी tomb पर मतलब किसकी कपर पर लिखी गई है उसकी उपर तो फॉर्स्ट ऑप्शन है हमारा Francis Weigand Second William Shakespeare थर्ट पीवी शेल है या फिर George Bernard ये बहुत ही अच्छा कॉशन है और ये बहुत ही बार हर स्टेट के exam में PGT, TGT exam में पूछा गया तो इसका correct option है हमारा William Shakespeare William Shakespeare की tomb पर ये बात जो है ये lines जो है लिखी हुई है ओके गुड़ फ्रेंड फॉर जी जास से एक फॉर वियर नेक्स्ट कॉशन है हमारा Which are the four sexpeerian plays that have a mask within the play ठीक है Sexpeer के इन में से कौन से play में जो mask के यूज किया किया इसको bedding mask भी बोलते है मतलब dance बगेरा ये singing बगेरा performance होती है किसी की साधी पर, bedding पर या फिर ये puppet show था ठीक है तो इन में से option जो दिये गए है तो इन में से बताना है correct option कौन से है तो यहाँ पर correct answer है हमारा option C, A Midsummer Night's Dream Romeo and Juliet, Henry VIII and the Tempest The Tempest हमारे syllabus में तो आपने पड़ा होगा कि उसमें जब Miranda और Ferdinand का जो रिस्ता पक्का हो जाता है तो फिर वहाँ पर वो Prospero बुलाता है उनको dance बगेरा करने के लिए ठीक है, spirits को तो वहाँ पर wedding mask का use किया गए तो option correct option है हमारा option C, यहाँ पर Next question है हमारा Which two works of fiction according the history of the house and its children does the narrator mention in lambs as a dream children तो इसमें हमारा option है Children in the Wood and Robin Red Brist Second is Children at the Norfolk House and Grandmother's Field Third is Robin Hood and the Red Riding Hood Fourth is Robin Hood's Children and Grandmother's Field Norfolk House तो इनमें से कौन से तो work हैं जो Charles Naiman अपने इसे dream children में यहाँ पर बताए हैं according the history of the house and its children तो इसका correct option है हमारा option A Children in the Wood and Robin Red Brist Next question है हमारा Which of the following option is not correctly matched in the context of Charles taken Tale of Two City Tale of Two City के यहाँ पर character दिये गए और उनके profession दिये गए तो इनमें से कौन सा correctly match pair यहाँ पर नहीं है आपको यह बताना है ठीक है फर्स्ट है हमारा Ernest Defarge जो की एक bank manager थी सेकेंड है मिस्स प्रॉस लूसी गवर्नर्स थी है थर्ड है अलेक्जेंडर मैनिट अ फ्रेंच फिजीशियन या फिर जैरी क्रॉंसर एन इंप्लॉय आपको यह बताना है यहाँ पर आपको यह बताना है यहाँ पर आंसर है हमारा option A Ernest Defarge यह बैंक मैनेजर नहीं होते है इनकी पैरिस में एक वाइन साब होती है यहाँ पर तो यह जो है हमारा correctly मैच पियर नहीं है यहाँ पर option A next question देखते है which of the following is true in the context of Jan A. Austin pride and prejudice तीके जो इस statement दिये हैं मैं सो कौन सा correct है Jan A. Austin के play pride and prejudice के बारे में तो first option है हमारा Coraline Bingley is jealous of Louis Hust attachment to Fitzwilliam Darcy second Catherine Kitty Bennett elops with George Bickham third है Mr. Edward Gardiner is the co-guardian of Georgiana Darcy fourth Mr. Colin would inherit the Langborn house first option देखिए यह गलत है मतलब यह सही नहीं लग रहा है second में जो Bickham के साथ कौन भाग जाता है Lydia भागती है यहाँ पर Kitty नहीं जाती है third option Mr. Edward Gardiner जो co-guardian नहीं होते है Georgiana Darcy correct option है हमारा option fourth Mr. Colin यह Langborn house को क्या करता है Mr. Colin जो है इनहेरिट कर लेता है okay next question देखिए what are the two functions of cultural criticism in relation to Shakespeare the tempest that Stephen Greenbelt urged for in his ऐसे culture तो इन दोनों के जो भी work है उन में क्या cultural criticism का relation आपको यह बताना है तो option दिया है first option is experience Jacobian culture and artist imagination second post-colonial Caribbean and African culture third decipher the power of Prospero and hear the ascent of Caliban यह फिर fourth हमारा Prospero arts and his ability to control the supernatural power तो यहाँ पर जो correct option हमारा option C यहाँ पर correct हो जाएगा कि इन दोनों के work में जो यह critical relation यहाँ पर है next question हमारा what does the splendor of the scene remind कुझ बिहारी of in Tagore's play a poetic mood and lack of food तो रविना Tagore का जो play है poet and popper उसमें जो कुझ बिहारी name का character रहता है तो उसको remind करता है ठीक है कि है splendor of the scene a poetic mood and lack of food तो क्या होगा यहाँ पर हमारा correct option option A है a song second the blanket third the cold यहाँ फिर फूर्थ a garden तो इसका correct option है हमारा option A a song कुझ बिहारी क्या करता है वहाँ पर गाना गाता रहता है a poetic mood में और जब उसके बास कहाने को कुछ नहीं होता है option A is correct next question है this particular collection of essay which appeared in 1824 in the newly monthly magazine represented significant trends on the thought literature and politics of the author's time which is the work that is referred to हुए इन में से कौन से वर्क है जो 1824 the newly the new monthly magazine में appeared हुआ था और जिसने उस ताम के poet के thought literature और politics को बहां पर show up किया था तो option A the spirit of age or contemporary portrait the second is order reserters third है हमारा household words fourth है pitre plimless letter and selected essay correct option है हमारा यहां पर option A the spirit of age or contemporary portrait तीक है और यह published हुआ 1825 में और यह किसके दौरा लेखा गया है William Hazlitt के दौरा यह एक लिखी गई biography है आपको याद रखना है तो 1825 में यह published हुई थी उसके पहले 1824 में यह the new monthly magazine में appeared हो चुकी थी एक बात मैं आपसे कहने चाहती हूँ कि जब भी आपको एक्जाम देने जाएं तो आपको previous year caution को बहुत ही अच्छे से देख करके जाना चाहिए हो सकते है कि उनमें सही कुछ आपको repeated caution बहाँ पर देखने को मिल जाएं और एक पिसिक आइडिया भी आपको हो जाता है कि किस टाइप के caution आपके एक्जाम में पूछे जाएंगे तो next question है हमारा which among the mythological characters not listed by back-end in his essay of friendship who according to the essayist falselessly and frequently sequestered the self for a higher conversation तो इनमें से कौन सा जो है back-end के of friendship में एक character नहीं है mythological यहाँ पर first option है हमारा Epimandius the Canadian second Apollonius of Tis Taina third Thales of Miletus fourth Pneuma the Roman तो correct option है हमारा Thales of Miletus यह जो है of friendship में यह mythological character कहीं भी आपको देखने को नहीं मिलेगा okay next question है who is considered as the first poet in the lineage of Indian English poetry तो इसमें first poet इसको किसको कहा जाता है तो first है हमारा Torudat then second Sarojini Naidu third Ravina Tego यह फिर Henry Louis Vivian Derojio तो इसका correct option है हमारा Henry Louis Vivian Derojio option D हमारा correct है जो कि first poet है हमारे lineage of Indian English poetry के और यह किसको follow up करते थे Ravina Tego Sidi Aurobindo Sarojini Naidu Torudat के साथ तो next question है हमारा which critics said that the charming Italy after apple picking is justed over with something anachini तो यह critics remark किसने किया था after apple picking पर first option हमारा क्लीनिथ Brooks second है Robert Penn Barron third Ruben Abroar यह fourth option है हमारा Amy Lobel तो इसका correct option है हमारा Amy Lobel यह बात कही थी after apple picking के लिए Amy Lobel जो है एक American writer थी और उन्हे poetry के लिए Pulitzer Prize भी दिया जा चुका है तो आज के वीडियो में हमने कुछ 15 questions को यहाँ पे solve किया English Literature के previous year questions के तो I hope आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे like share जरूर करें ताकि यह जादा से जदा लोगों के लिए helpful हो सके thanks for watching